मैं ऐसा बोलूँ कि बीच में कोई इंटरमीडिएटर बंदा आ गया है, और अगर मैं अपने कॉलेज में हूँ तो उन्होंने एक ऐसा proxy सिस्टम बनाया हुआ हो सकता है, एग्जैक्टली आपको बताऊँगा। और यहाँ पे इंटरव्यू क्वेश्चन भी बनते हैं। हाँ जी, कैसे हो सब? तो आज अपन करने जा रहे हैं एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ जो आई बेट आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी, विच इज़ Spring Boot में Proxies क्या होता है। आपने काफ़ी बार ऐसे देखा होगा कि Spring Boot में हम यूज़ करते हैं at the rate auto wired, ऐसे देखा होगा लोगों ने, राइट। इसको हम बोलते हैं एनोटेशंस, या फिर एट द रेट कैशेबल देखा होगा, या फिर एट द रेट ट्रांजैक्शन देखा होगा। तो ऐसी चीज़ें बहुत सारी लोगों ने देखी हैं, बट उनको पता नहीं है ये चीज़ें काम कैसे करती हैं, राइट। तो सबसे पहले हम देख रहे होंगे Spring Boot में Proxies क्या होता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। आपको कोई भी इंटरव्यूअर पूछ सकता है कि भाई आपने Spring Boot किया है तो ये बताओ कि Proxies कैसे यूज़ करते हैं, या फिर आपको वो पूछ सकता है AOP बताओ, एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं बैक एंड इंटरव्यूज़ के लिए, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि AOP जो है वो हम अगली वीडियो में देख रहे होंगे, जिसका प्री रिक्विजिट है Proxies, कि Proxies क्या होता है। तो आज हम विद कोड एग्जाम्पल हम देखेंगे इसको कि क्या होता है। साथ साथ कोड करना ज़्यादा समझ आएगा, एंड नोट्स बना लेना, क्योंकि आपको समझेगा कि Proxies होता क्या है, इसको यूज़ कैसे करते हैं, और इसको हम बाद में प्रोजेक्ट में भी यूज़ करने की कोशिश करेंगे, ताकि आपको थोड़ा अच्छा आइडिया हो जाए कि भाई एग्जैक्टली होता क्या है, राइट। तो देखते हैं सबसे पहले Proxies होता क्या है। तो आ, मैं आपको बोलता हूँ कि लेट सपोज आपने कोई क्लास बनाई है, वो क्लास है अपनी, आ, कोई भी क्लास हो सकती है। लेट सपोज अमेजोन की क्लास है ऑर्डर सर्विस। अमेजोन कोई भी ऑर्डर करता है, लेट सपोज चेकआउट करता है या कोई भी ऑर्डर प्लेस होता है, तो वो इस क्लास से होता है, राइट। अब ये क्लास में मैं बोलता हूँ कि आपका जो मेन क्लास है, या फिर मैं ये बोलूँ कि यूज़र क्लास है, ठीक है, यहाँ पे यूज़र सर्विस है। अब यूज़र सर्विस क्या बोलता है कि मेरे पास वो बोलता है कि ऑर्डर सर्विस है। अब वो बोलता है कि मुझे ना एक प्लेस ऑर्डर करना है, तो O S dot place order, और उसमें वो लेट सपोज ऑर्डर पास कर देता है कोई ओ वन। तो इसका मतलब क्या है कि हम प्लेस ऑर्डर कोई यहाँ पे एक मेथड होगा, हम उसको कॉल कर रहे होंगे इस सर्विस में, राइट, हम ये कर रहे होंगे। बट मैं बोलता हूँ कि ये कॉल करने से पहले मैं चाहता हूँ कि ये सबसे पहले मैं अपना, मेरा यहाँ पे एक मैं लॉगिंग सिस्टम डिफाइन कर देता हूँ। मेरा यहाँ पे एक डैशबोर्ड है जहाँ पे मैं सारी लॉग्स करता हूँ कि लेट सपोज यहाँ पे एक यूज़र है, यहाँ पे एक यूज़र है, ठीक है, मैं उसका लॉग्स यहाँ पे स्टोर करता हूँ। लेट सपोज मैं ही हूँ यहाँ पे और मैं उसके लॉग स्टोर करता हूँ। यहाँ सबसे पहले आता है ऑर्डर कि मैंने कितने ऑर्डर करे हैं, यहाँ पे मैं एक उसका ग्राफ बनाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बोलता हूँ परचेज वैल्यू कि मैंने कितना परचेज किया है इन रुपीज़ या इन डॉलर्स, राइट, तो मैं उसका ग्राफ बनाता हूँ। तो ये मेरा लॉगिंग सिस्टम है कोई, ये मेरा लॉगिंग सिस्टम है। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को ये करना है कि जब भी कोई प्लेस ऑर्डर करेगा यूज़र का, ठीक है, कोई भी प्लेस ऑर्डर करेगा, तो मुझे सबसे पहले उसमें इस कॉल को इंटरसेप्ट करना है, इंटरसेप्ट करके लॉग करना है और फिर उस कॉल को कंटिन्यू करना है। मतलब मेरे पास ये ऑर्डर आया ओवन, ठीक है, इस ऑर्डर में कोई भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, आपका ऑर्डर हो सकता है, ऑर्डर आईडी हो सकती है, आपकी यूज़र आईडी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, राइट, इस पेलोड में। तो मैं इस पेलोड का यूज़ करके इस वाली क्लास में, जो कि एक इंटरमीडिएट क्लास है, जो आप किसको कॉल कर रहे हो उससे पहले एक एक्स्ट्रा कॉल हो रही है बीच में। मैं ऐसा बोलूँ कि बीच में कोई इंटरमीडिएटर बंदा आ गया है जो बोलता है कि आपकी कॉल तो मैं कर दूंगा, बट उससे पहले मुझे अपना काम करने दो, फिर अपना करना। तो इसको मैं बोलता हूँ, ये क्या करेगा, ये अपने लॉग पब्लिश कर देगा, लॉग पब्लिश कर देगा, और इसी को बोलते हैं proxy. Proxy मतलब क्या होता है, मैं अगर आपको और अच्छे तरीके से समझाऊं, proxy मतलब एक ऐसी चीज़ जो किसी को इंटरसेप्ट कर पा रही है, ठीक है, कोई ऐसी चीज़ जो किसी को इंटरसेप्ट कर पा रही है। जब आप अपने घर पे बैठे हुए हो, आप इंटरनेट सर्व करते हो, राइट, तो आप क्या हो, क्लाइंट, ठीक है, और आपको क्या करना है, सर्वर तक पहुंचना है, कोई भी इंटरनेट से फाइल लेने के लिए, कुछ भी लेने के लिए, राइट। तो बीच में मैं एक चीज़ डिफाइन कर देता हूँ जो कि है मेरी proxy, और ये आप जब भी कोई कॉल करोगे इस proxy के थ्रू होके जाएगी और फिर यहाँ पे जाएगी। और अगर मैं अपने कॉलेज में हूँ तो उन्होंने एक ऐसा proxy सिस्टम बनाया हुआ हो सकता है कि अगर आप उन वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो जो कि बैन है, उन वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो जो कि बैन है, वो लोग क्या करेंगे, proxy में ही उसको आइडेंटिफाई कर लेंगे और वो बोलेंगे कि भाई इसको एक्सेस नहीं करने देना, तो आपकी ये वाली जो कॉल है सर्वर तक ये जाएगी ही नहीं। तो बहुत सारे यूज़ है proxy के, बट Spring Boot में proxy क्या है, एक ऐसी इंटरमीडिएट क्लास जिसमें हम कुछ भी कर सकते हैं before the main method call, मतलब जो कॉल जा रही है उसको इंटरसेप्ट कर पा रहे हैं हम, राइट। तो कोड भी देखेंगे, अभी थ्योरी देख लो, जिसको सीधा कोड देखना है तो Timeline पे दिया होगा, सीधा कोड देख लो जाके। तो सबसे पहले मैं ये बोल रहा हूँ कि proxy दो तरह की होती हैं, ये आपको इंटरव्यू में पूछ सकते हैं। एक होती है अपनी जेवीएम की Dynamic Proxy, जेवीएम या फिर जेडीके बोल सकते हैं, Dynamic Proxy, ठीक है। और एक होती है आपकी आ, मतलब एक लाइब्रेरी है, कोड जनरेशन लाइब्रेरी, उसकी तरफ से proxy, ठीक है। मैं बोलता हूँ कि जो Dynamic Proxies हैं वो क्या कर सकती हैं, वो सारी क्लास को इंटरसेप्ट कर सकती हैं, क्लास मेथड इन्वोकेशन को, कोई भी क्लास किसी और क्लास के मेथड को आ, कर रही है अगर कॉल, तो ये उसको इंटरसेप्ट कर सकता है, बट प्रोवाइडेड कि ये जो क्लास है वो इंटरफेस से इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। मतलब मैं ये बोल रहा हूँ, मेरी यहाँ पे मेन क्लास है, ठीक है, और यहाँ पे कोई लेट सपोज मैन क्लास है, मैन, ठीक है, तो ये मैन अगर पर्सन क्लास को इम्प्लीमेंट कर रही है, पर्सन इसका इंटरफेस है, इंटरफेस, तो मैं ये बोल रहा हूँ अगर ये मैन क्लास इस पर्सन क्लास को इम्प्लीमेंट कर रही है, इम्प्लीमेंट और मुझे इस कॉल को, इस वाली कॉल को इंटरसेप्ट करना है, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ Dynamic Proxy, क्योंकि Dynamic Proxies जो हैं वो हमारा इंटरफेस से रिलेटेड होती है, ना कि कंक्रीट क्लास से। मेरी यहाँ पे कंक्रीट क्लास है मैन, ठीक है, और मेरा जो इंटरफेस है वो है पर्सन, ठीक है। तो मैं यहाँ पे Dynamic Proxy यूज़ कर सकता हूँ इस पर्सन इंटरफेस पे। तो इस इंटरफेस को कितनी भी क्लासेस इंप्लीमेंट कर रही हों, लेट सपोज पर्सन क्लास है, उसको एक इंप्लीमेंट कर रहा है लेट सपोज रोहन, एक इंप्लीमेंट कर रहा है मोहन, और एक इंप्लीमेंट कर रहा है राम। तो Dynamic Proxy बोलती है कि कोई भी क्लास हो, है तो वो पर्सन इंटरफेस की क्लास ना, तो पर्सन इंटरफेस पे जो कोई भी कॉल हो रही हो, चाहे वो रोहन क्लास में कॉल हो रही हो, चाहे मोहन में हो रही हो, चाहे राम में हो रही हो, वो proxy हमेशा उस कॉल को इंटरसेप्ट करेगी, क्योंकि ये इंटरफेस लेवल पे होता है। और जो C G L I B proxy है ये इंटरफेस लेवल पे नहीं, क्लास लेवल पे होता है। तो समझ गए होगे राइट, कि अगर मैंने इस कोड जनरेशन लाइब्रेरी से इस पे proxy लगाई है तो वो इसी पे ही होगा। कोड पे चलते हैं, उससे पहले मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ फटाफट। चलो मैं कोड में एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे मैं एक क्लास बना लेता हूँ ऐसे कोई भी टेस्ट डॉट जावा, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि यहाँ पे मैंने एक मेथड बनाया, हम इसको रन नहीं करेंगे, जस्ट मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। पब्लिक, ठीक है, स्ट्रिंग, ठीक है, गेट नेम, और यहाँ पे मैं बोलता हूँ नेम, और या या फिर यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ की। तो प्रिटेंड करते हैं, लेट सपोज प्रिटेंड करते हैं हमने यहाँ पे डीबी कॉल किया डेटाबेस को, और हमने इस की की वैल्यू लेके आए, ठीक है। और मैं अभी के लिए उस वैल्यू को सिंपल लिख देता हूँ राम, ठीक है, और इसको मैं रिटर्न कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे प्रिटेंड कर रहा हूँ, बट एक्चुअल में हुआ क्या है, मैं ये बोल रहा हूँ कि एक्चुअल में ये जो डीबी कॉल है यहाँ पे मैंने इस की को यूज़ किया और इसकी वैल्यू लेके आया जिसकी वैल्यू राम है, लेट सपोज ये डीबी से आ रहा है, और उसको मैंने रिटर्न कर दिया, ठीक है। अब मैं बोलता हूँ कि गेट नेम है, इसको पहली बार कॉल हुई, गेट नेम को पहली बार कॉल हुई किस की के साथ, लेट सपोज की का नाम है श्याम और राम उसका भाई है। तो मैं अपने डीबी में गया, मैंने देखा श्याम के कोरस्पॉन्डिंग क्या स्टोर है, वहाँ पे स्टोर है राम, तो मैंने राम पिक किया और रिटर्न कर दिया, ठीक है, राम रिटर्न कर दिया। अब एक और क्लास ने बोला कि भाई मेरे को दोबारा दो गेट नेम, लेकिन इस बार मुझे दो रोहन, ठीक है। तो रोहन मैंने अगेन वही डीबी से लाया, दे दिया। बट फिर एक कॉल आती है, वो बोलता है कि भाई अब मेरे को ना दोबारा तुम दो श्याम, तो भाई हम इसको कैश ही कर लेते हैं ना। कैश मतलब पहले इसको स्टोर करके रख लो यहाँ पे, जो तुम्हारा प्रोग्राम रन कर रहा है उसकी मेमोरी में, मेमोरी में ही, उसकी लोकल मेमोरी में इसको स्टोर करके रख लो कि जब भी शाम आएगा मुझे रिटर्न करना है राम। तो अब एक बार आपको डीबी कॉल करनी है इसकी वैल्यू लाने के लिए, एक बार शाम की वैल्यू मिल गई उसके बाद मैं उसी को दोबारा दोबारा रिटर्न कर दूंगा, राइट। तो यही हो रहा है। तो मैं ये बोल रहा हूँ, मैं यहाँ पे अगर कैशेबल यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, ये एक एनोटेशन होती है कैशेबल, अगर मैं ये यूज़ कर लेता हूँ तो अगर की पहले भी कभी कॉल हुई होगी और उसकी वैल्यू हमने पहले रिटर्न करी होगी तो सबसीक्वेंट जितनी भी कॉल्स होंगी हम उसकी वैल्यू डायरेक्ट रिटर्न कर देंगे विदाउट दिस डीबी कॉल। उसको हम कैश कर लेंगे, मतलब प्रोग्राम की मेमोरी में स्टोर करके रख लेंगे, ठीक है। अब इस एनोटेशन को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, आपको कोड, कोड मत सोचो, ये सोचो कि इसको इंप्लीमेंट कैसे कर सकते हैं। कोई भी क्लास है, इस गेट नेम वाले को कॉल कर रही है, राइट। ये अपनी टेस्ट क्लास है जिसमें एक मेथड है गेट नेम। अब मैं ये बोल रहा हूँ कि यहाँ पे एक कुछ हो सकता है proxy टाइप, उसमें हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक proxy हो सकती है, वहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, एक मैप स्टोर कर सकता हूँ, मैप जिसकी कीज़ है स्ट्रिंग और वैल्यू है स्ट्रिंग, ठीक है। पहली बार कॉल आई राम की, मेरे पास मैंने मैप में चेक किया है राम, वो बोलेगा नहीं, तो चलो भाई टेस्ट में कॉल करो, टेस्ट डीबी में कॉल करेगा, ठीक है। अब जो भी वैल्यू रिटर्न हुई, मैंने बोला ठीक है भाई राम की वैल्यू मिल गई, यहाँ पे स्टोर कर लो, राम की मैंने शाम वैल्यू स्टोर कर ली, ठीक है। अब दूसरी बार रोहन आया, मैंने फिर चेक किया मैप में है नहीं है, दोबारा कॉल गई ये सब, तो रोहन की वैल्यू मैंने स्टोर कर ली, ठीक है। यहाँ पे रोहन की जो भी ए बी सी जो भी। अब दोबारा राम की कॉल आई, मैं चेक करूँगा मैप में है, मैं बोलूँगा हाँ है, यहाँ पे ये करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा यहाँ से शाम रिटर्न कर दो। तो मैं बोल सकता हूँ कि ये कैशेबल का कोड एक तरीके की इंप्लीमेंटेशन हो सकती है, राइट। ये हम उसको, उसकी कॉल्स को इंटरसेप्ट कर सकते हैं, proxy कर सकते हैं, येस और नो कर सकते हैं, राइट। तो ये एक काइंड ऑफ एग्जांपल हो गई। अभी हम इसको कोड में देखते हैं। तो फटाफट अगर आप पिछली वीडियोस में फॉलो कर रहे हो तो हमें पता है कि हम ग्रेडल का प्रोजेक्ट कैसे इनिशिएट करते हैं। और अगर आपके पास इंटेलिजे I D E paid मतलब नहीं है तो आप वी एस कोड इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे भी आप कर लेना, इंटरनेट पे ढेरों सारी वीडियोज़ हैं वो देख लेना। gradle init करते हैं और सबसे पहले मैं एप्लीकेशन बनाना चाहता हूँ और दूसरा जावा सेलेक्ट करना चाहता हूँ और मल्टी मॉड्यूल नहीं बनाना, ग्रूवी यूज़ करना है, सबको पता है हमने यूज़ किया हुआ ये, तो वैसे वैसे ही कर रहा हूँ मैं। Default package name Java 17 use करेंगे, यहाँ पे नो करेंगे और जनरेट, ठीक है।
तो हम Dynamic Proxy देख रहे होंगे, ठीक है, Dynamic Proxy कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, और फिर मैं आपको लास्ट में सी जी एल आई बी जो कोड जनरेशन लाइब्रेरी है उसका भी कोड दे दूंगा, बट वो आप, आपको अपने आप देखनी है कि वो कैसे काम करता है, क्योंकि Dynamic Proxy अगर आपने देख ली तो वो आसान होगा। तो ये मैं अगर ऐप खोलता हूँ तो यहाँ से ये हटाते हैं हम, ठीक है, इसको क्लीन करते हैं ये, ओके। अब मैं करूँगा क्या, मैं एक पर्सन क्लास बनाऊँगा, ठीक है, एक पर्सन इंटरफेस बनाऊंगा बेसिकली, और एक क्लास बनाऊंगा मैन जो उसको एक एक्सटेंड कर रही होगी, ठीक है। तो फटाफट मैं बना देता हूँ, न्यू पैकेजेस क्लासेस करके एक पैकेज दे देते हैं, इसमें हम क्लास बना देते हैं, मतलब इंटरफेस बना देते हैं पर्सन, ओके। तो ये क्लास नहीं है क्योंकि इंटरफेस है, तो यहाँ पे मैं इंटरफेस बना देता हूँ, और अब इस इंटरफेस को, अ, कुछ मेथड दे देते हैं, राइट। अ, इस पर्सन को एक मेथड दे देते हैं public void introduce string name, क्योंकि ये इंटरफेस है तो हम इसको ओवरराइड, अ, मेथड को करेंगे, इसमें सिर्फ हम मेथड की डेक्लेरेशन देंगे, मेथड सिग्नेचर देंगे, ठीक है। और, अ, हम उससे एज पूछते हैं तो से एज करके कोई, सॉरी, स्ट्रिंग एज, हम इसका जब प्रोजेक्ट बनाएंगे तो उसमें यूज़ करेंगे तो मज़ा आएगा, ठीक है। और लास्ट में हम वीडियो के देख रहे होंगे कि इंटरव्यू में इसके ऊपर क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। स्ट्रिंग सिटी ले लेते हैं और स्ट्रिंग कंट्री ले लेते हैं, इसको सेव कर दिया। अब एक क्लास बनाते हैं पर्सन, जो इस, ओके सॉरी, एक क्लास बनाते हैं मैन जो इसको एक्सटेंड कर रही होगी, और पर्सन, ठीक है। अब हम इस क्लास में कुछ कुछ मेथड, ओके मैं फटाफट वीडियो को आगे फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ ताकि टाइम वेस्ट ना हो इसमें, फटाफट करते आगे। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इस मैन क्लास को मैंने पर्सन क्लास को इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। अब मैंने जब, जब इसको इम्प्लीमेंट किया तो मैंने इसके कुछ आ, आ, क्या बोलते हैं आप उसको, एट्रीब्यूट्स दे दिए, नेम, एज, इस मैन की नेम, एज, सिटी, कंट्री, और एक मैंने कंस्ट्रक्टर दे दिया जिसमें मैं नेम, एज, सिटी, कंट्री लेता हूँ और उस, इन सबको इनिशियलाइज कर देता हूँ। और फिर मैंने इंट्रोड्यूस मेथड जो मेरे इंटरफेस में है उसको ओवरराइड करना पड़ेगा। ऑब्वियसली मैं एक कंक्रीट क्लास बना रहा हूँ मैन, जो कि पर्सन इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहा है, राइट। तो इस, इन सब मेथड्स को ओवरराइड करना पड़ेगा। तो इनका मैंने मेथड ओवरराइड किया, माई नेम इज़ जो भी है, और उसके बाद मैंने एक मेथड ओवरराइड किया, method does not override from its super class, okay, int age, right, यहाँ पे इंट कर देते हैं, ठीक है। अब सही है, सब सही दिख रहा है। तो मैंने सिंपल मेथड ओवरराइड किए हैं और कुछ नहीं किया, ठीक है। अब मैं बोलता हूँ कि इस पर्सन क्लास को, मतलब इस मैन क्लास को, देखो यहाँ पे मैंने बोला था कि इस पर्सन को चाहे कोई भी क्लास इंप्लीमेंट करे, हमारी मैन क्लास इसको इंप्लीमेंट कर रही है, राइट। तो इस पर्सन क्लास को मैन क्लास इंटर इंप्लीमेंट कर रही है, तो हमें इस पर्सन क्लास के ऊपर एक इंटरफेस, जो पर्सन क्लास के इंटरफेस है उसके ऊपर एक proxy बनानी है, क्योंकि जो Dynamic Proxy है वो इंटरफेस लेवल पे काम करती है, ठीक है। तो इस पर बना लेते हैं फटाफट पर्सन इन्वोकेशन हैंडलर। जिन्होंने नोड जेएस किया उनको थोड़ा थोड़ा मिडल वेयर वाला टच लग रहा होगा इसमें, ठीक है। तो बिल्कुल सही लग रहा है क्योंकि ये वही चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पर्सन ले लेते हैं, ठीक है, ले लिया। फिर हम यहाँ पे आ, इसका कंस्ट्रक्टर बना देते हैं और ये कंस्ट्रक्टर पर्सन लेगा और जो हमने पर्सन ऊपर किया है उसको इम्प्लीमेंट इनिशियलाइज कर देगा, राइट। अब ये मैं ओवरराइड क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा एक ऐसी क्लास को जिससे हम proxy बना सकते हैं। अब जिन लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई मेरे को ये सब याद नहीं रखना, कोई बात नहीं, इसके अंदर जाओ, इंटरफेस है इन्वोकेशन हैंडलर क्या करता है ये सब पढ़ लो, ठीक है। रिटर्न क्या करता है, पैरम्स क्या लेता है, ये सब। और इसमें इन्वोक मेथड है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि आप क्या करोगे, जब भी पर्सन क्लास को, पर्सन इंटरफेस की कोई भी क्लास को कॉल करोगे तो ये इन्वोक मेथड पहले कॉल होगा, ठीक है। ये मैं बोल रहा हूँ, आप पढ़ लेना, समझ जाएगा। ओके, अभी ये एरर दे रहा है क्योंकि हमने ओवरराइड नहीं किया है इन्वोक मेथड को। तो ये एक जेनेरिक ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, क्योंकि जावा में हर एक चीज़ ऑब्जेक्ट होती है, चाहे वो स्ट्रिंग हो, इंटीजर हो, लॉन्ग हो, क्लास हो, कुछ भी हो, तो वो एक जेनेरिक ऑब्जेक्ट में आता है। एंड ये ऑब्जेक्ट क्या होता है अगर आप देखोगे तो ये खुद क्लास है। Class object is the root of class hierarchy. Simple internet पे जाओ, सर्च करो जावा क्लास हायरार्की, आपको पता चलेगा कि ऑब्जेक्ट सबसे टॉप वाले सेक्शन में आता है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये एक proxy एक्सेप्ट करेगा, ठीक है, एक मेथड एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। एंड अगर कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं, अगर आप कुछ भी आर्ग्यूमेंट्स देना चाहो तो उसको स्टोर कर लेगा, ठीक है। अब मैं ये बोलता हूँ कि यहाँ पे मैं प्रिंट करूँगा हाई। इससे हमें ये पता चल जाएगा कि जब हम पर्सन इंटरफेस का कोई भी मेथड कॉल करेंगे, अगर उससे पहले हाई प्रिंट हो रहा है तो इसका मतलब इसका मतलब ये कॉल हो रहा है, ठीक है। तो सब समझ गया यहाँ तक। अब हमें क्या करना है, सिंपल हमें इसको कॉल करने का वो देखना है ज़रिया, राइट। तो मेन क्लास में चलते हैं यहाँ पे। तो मैं एक मैन मोहन करके लेता हूँ, ठीक है, और एक नया मैन बनाता हूँ और मैन को इंपोर्ट करना पड़ेगा, हाँ। तो इसका नाम है मोहन, ठीक है, इसकी एज थर्टी, कंट्री इसकी दिल्ली है लेट सपोज, ठीक है, और सॉरी सिटीज़ की दिल्ली है और कंट्रीज़ की इंडिया है, ठीक है। अब मैं क्लास लोडर लेता हूँ। क्लास लोडर देखो, अब यहाँ पे यूज़ हो रहा है Reflections. Reflections क्या होता है ये भी आपको कोई इंटरव्यू में पूछ सकता है। तो लास्ट में हम आ, सारे इंटरव्यू क्वेश्चन देख रहे होंगे। तो मोहन डॉट गेट क्लास, जो भी ये क्लास है उसका हमने क्लास लोडर ले लिया। अगर आपको समझ नहीं आता क्लास लोडर क्या है तो यहाँ पे सिंपल डीबग पॉइंट लगाना, आपका जो भी जिसमें भी कोड कर रहे हो उसमें डीबग पॉइंट लगाना और फिर रन करना, ठीक है, आपको समझ जाएगा। तो वो भी हम करके देखेंगे अभी, डोंट वरी। अब क्योंकि ये इंटरफेस लेवल पे है तो हमें सारे मोहन जिस जिस इंटरफेस को कर रहा है इम्प्लीमेंट, हमें उसके सारे इंटरफेस लेने पड़ेंगे, ठीक है। और हम फिर उसके इंटरफेस में अब proxy बनाएंगे। अब पर्सन में रुको, पर्सन हाँ इंपोर्ट कर लेते हैं और यहाँ पे बोलते हैं हम proxy. देखो पहले मैं बता देता हूँ proxy आ रहा है रिफ्लेक्ट पैकेज से, ठीक है। कैसे हो रहा है मैं एग्जैक्टली आपको बताऊंगा, और यहाँ पे इंटरव्यू क्वेश्चन भी बनते हैं तो वो भी देखेंगे, ठीक है। तो इसको सारी रिक्वायर्ड चीज़ें हमने पास कर दी। पर्सन इन्वोकेशन हैंडलर मोहन। अब हो क्या रहा है, सिंपल जाके इसमें देखो न्यू proxy इंस्टेंस में इसको क्या चाहिए, लोडर चाहिए, इंटरफेस चाहिए और एक इन्वोकेशन हैंडलर चाहिए। अपना इन्वोकेशन हैंडलर ये रहा, क्योंकि ये इन्वोकेशन हैंडलर को इंप्लीमेंट कर रहा है तो ये हमारा इन्वोकेशन हैंडलर हो गया। तो हमने सब कुछ दे दिया जिससे वो proxy बनेगा। बट ये जब रिटर्न करता है तो ये रिटर्न करता है ऑब्जेक्ट, तो इसको हमें टाइप कास्ट करना पड़ेगा, इस ऑब्जेक्ट को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा पर्सन में, ठीक है। ये हो गया। अब आपको क्या करना है, जो भी आपने proxy मोहन बनाया है डॉट इंट्रोड्यूस। अब ये इंट्रोड्यूस क्या है, अगर आप देखो तो ये पर्सन का इंट्रोड्यूस मेथड है, ठीक है। ये जो मोहन है ये किस इंटर आ, किस क्लास का मेथड है, मैन क्लास का, और ये किस इंटरफेस को एक्सटेंड कर रहा है, पर्सन इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहा है, राइट। तो अगर मैं इंट्रोड्यूस में जाऊं तो मैं सिंपल देखूंगा कि मैन है जो, उसी उसी के देखूंगा ना, उसी को देखूंगा, क्योंकि Mohan at the end man है, राइट। तो यही है बस। अब इंट्रोड्यूस करेगा तो उसमें मैं मोहन डॉट गेट नेम। अब मैं क्या कर रहा हूँ, proxy मोहन है, हम उसका मोहन का इंट्रोड्यूस मेथड कॉल कर रहे हैं, ठीक है, इंट्रोड्यूस मेथड कॉल कर रहे हैं। पर हम ये किस पे कर रहे हैं, proxy पे। तो proxy का पहले कौन सा मेथड कॉल होगा, इन्वोकेशन। अगर आप इसके अंदर जाएंगे तो इन्वोक मेथड पहले कॉल होगा, ठीक है, क्योंकि ये proxy के अंदर से होके जाएगा। अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे proxy है, यहाँ पे मैन है। अब मैन मैन नहीं रहा, उसके ऊपर एक proxy लग गई है। तो proxy में जब वो जाएगा, proxy में जब वो जाएगा, यहाँ पे इंट्रोड्यूस आएगा, जब वो इंट्रोड्यूस मेथड कॉल करेगा तो proxy उसको पहले इंटरसेप्ट करेगा और इन्वोक मेथड कॉल करवाएगा, फिर इंट्रोड्यूस मेथड कॉल होगा, ठीक है। तो यही था, ऐसे हम proxy करते हैं इनिशियलाइज। मैं इसको गिटहब में डाल दूंगा, आप चला के देख लेना, ठीक है। मेरे यहाँ पे चल नहीं रहा क्योंकि यहाँ पे ग्रेडल प्रोजेक्ट मेरा आईडीई उसको डिटेक्ट ही नहीं कर पा रहा है। Maybe there is an update, but okay. So ये था कि भाई हमने एक मैन बनाया, ठीक है, मैन क्लास इंप्लीमेंट की हमने, और फिर हमने एक proxy बनाई उस क्लास के इंटरफेस को यूज़ करके। उस proxy का हमने क्या किया, एक मेथड कॉल किया जो कि है इंट्रोड्यूस, ठीक है। अब जितने भी इस जितने भी इस पर्सन इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रही हैं क्लासेस, उसका इंट्रोड्यूस मेथड कॉल होगा क्योंकि हम इंटरफेस का कर रहे हैं, राइट। फिर हमने क्या किया, हमने बोला कि हमने पर्सन इन्वोकेशन हैंडलर बनाया, अब इसका इन्वोक मेथड हमेशा कॉल होगा और हम यहाँ पे कुछ भी proxy वाला कोड रख सकते हैं अगर हम रखना चाहें तो। तो यही है proxy की इंटरमीडिएट कोड अगर आपको कोई डालना है तो आप डाल सकते हो। अब इस पर इंटरव्यू क्वेश्चन क्या बनते हैं। सबसे पहले proxy होता क्या है वो आपको समझ आ गया कि एक ऐसा इंटरमीडिएटर कोड जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो आप फिर कोई बोल सकता है कि क्या आप इसका कोई यूज़ केस बता सकते हो, तो हमने डिस्कस किया कैशेबल, ठीक है, कैशेबल कैसे इसको यूज़ कर सकता है, ठीक है। और क्या इसका यूज़ केस है, एओपी, ठीक है, एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। अगली वीडियो में देखेंगे हम क्या होता है एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। और फिर ये Proxies का इंप्लीमेंटेशन कैसे होता है, तो आप बोल सकते हो इसका इंप्लीमेंटेशन Dynamic Proxy जो कि जे डी के में आती हैं already, and dynamic proxies and C G L I B, ठीक है। सी जी एल आई बी का कोड भी आपको गिटहब में मिल जाएगा, वो भी बहुत सिमिलर है, बहुत ज़्यादा सिमिलर, ठीक है, एक जैसा ही है। वीडियो लंबी ना हो तो मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। और क्या आपसे पूछ सकते हैं कि Proxies यूज़ किसका करते हैं, तो आप बोल सकते हो रिफ्लेक्शंस, ठीक है। रिफ्लेक्शंस पे वीडियो चाहिए तो बता देना, लेकिन मैं बता देता हूँ रिफ्लेक्शंस होता क्या है। एक ऐसा एपीआई है, जैसे स्ट्रीम एपीआई है वैसे रिफ्लेक्शन एक जावा की एपीआई है जो कि यूज़ करती है कुछ ऐसे मेथड्स जिससे हम कर पाते हैं रन टाइम पे, जब आपका कोड चल रहा होता है, कंपाइल टाइम नहीं, रन टाइम, ये हमने डिस्कस किया था, ठीक है। रन टाइम पे ये हमें क्लास का मेथड दे देती है, क्लास मेथड, ठीक है, क्लास नेम, ठीक है, क्लास की फील्ड्स, इवन प्राइवेट, जो प्राइवेट फील्ड है उसको भी आप एक्सेस कर सकते हो। तो रिफ्लेक्शन एक ऐसी एपीआई है जो रन टाइम पे आपको क्लासेस के अंदर कुछ भी चेंज करने को बोल सकती है, जो रन टाइम पे आपको क्लासेस के अंदर कुछ भी चेंज करवाने को एबिलिटीज़ देती है, चेंज करवाने की एबिलिटीज़ देती है। आप उसको चेंज कर सकते हो, आप रन टाइम पे कुछ भी उसका एक्सेस कर सकते हो। जैसे हमने अभी proxy में क्या करा है, आप देख पा रहे होगे, हमने Mohan dot get class dot get class loader किया है, वैसे ही इंटरफेस किया है। ये सब रन टाइम पे हो रहा है और ये सब हमें कौन दे रहा है, ये हमें सब रिफ्लेक्ट दे रहा है, रिफ्लेक्ट पैकेज दे रहा है, ठीक है। तो ये होता है रिफ्लेक्शन। तो आपको क्या क्या पता चल गया, Proxies क्या होती है Spring Boot में, और इसकी कुछ एनोटेशन है जैसे at the rate transaction, at the rate cacheable, ये सब यूज़ कर सकते हैं Proxies को। एक इंटरमीडिएटर होता है, रिफ्लेक्शंस होता है जो इसको, जिसको यूज़ करके Proxies इंप्लीमेंट करते हैं हम। दो तरह की Proxies होती हैं, C G L I B and Dynamic proxy दोनों में क्या फ़र्क होता है? सी जी एल I B हम किसी पे भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, Dynamic Proxy सिर्फ इंटरफेस लेवल पे इंप्लीमेंट होती है। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में जहां पे हम देखेंगे एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होता है, उसका यूज़ क्या है। तब तक के लिए बाय बाय।